नवश्कार में उप्रिया बिहारी नियूज में आपका स्वागत है चुले जानते हैं देश्विदेश वी कुछ प्रमुक खबरों को जिसके दहत उन्होंने कहा कि केवल एक रिजल्ट आपकी परिभाशा नहीं करता है इस संबंध में प्रधानमत्री नरेंद्र मोधी ने ट्वीट भी कि हैं जिसमें उन्होंने पहले ट्वीट में लिखा कि मेरे सभी युवामित्रों को बधाई जिन्होंने अपनी दसवी और बारहवी के नतीजों से खुश नहीं है मैं उन्हें बताना चाहता हूँ कि एक परिक्षा आपको परिभाशित नहीं करती है आप कौन है आप सभी में हर कोई प्रतिभाव का धनी है इसलिए जिन्दगी को जी भर के जिए बीते 24 घंटे में आए कोवर्ड-19 के रिकॉर्ड तोड मामले दर्ज किये गए है स्वास्तवभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटे में कोवर्ड-19 के 32,695 नहीं मामले सामने आए है और 606 लोगों की जान चली गई है इसके साथ ही देश में कोवर्ड-19 मरीजों की संख्या बढ़कर 9,68,886 हो गई है जुसमें से 3,31,146 सक्रिये है वही 6,12,801 लोगों इलाज के बाद चुटी दी जा चुकी है वही जान गवाने वालों की संख्या 24,900 तक पहुँच चुकी है वही भारत के कई राजियों में कोवर्ड-19 बहदी चुनता जनक आकड़े पेश कर रहा है वहराश्र में अब त 6,928 लोगों की जान जा चुकी है गेहों के दाम को 500 रुपय प्रतिकविंटल घटाने से सरकार की होगी 9,000 करूर रुपğben की बचट जिसके तहत 8-8 मिल मालिकों ने केंदर सरकार को सुझाब दिया है मिली जानकारी के इनुसार 8-8 मिल मालिकों ने केंदर सरकार से खुले बाजार बिक्री योजना के तहट थोक ग्राकों को दिये जाने वाले गेहूं के दाम में 500 रुपए प्रतिक विंटल घटाने का आगरह किया है। सरकार के पास काफी स्टॉक जमा होने का दाबा भी किया है। के साथ श्रम मंत्री यूजीन कालिया को समन्जारी किया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि भारत से बड़ी संख्या में प्रफेशनल H-1B वीजा पर ही अमेरिका में लंबे समय तक काम कर रहे है। H-1B वीजा अमेरिका में कारुबार करने वाले कमपनियों के विदेशी कामगरों को देश में रहने के अनुमती देता है। सरकार के S-1B वीजा के खिलाफ आदेश से सबसे जादा भारती अही प्रभावित होते हैं। गंज चिले में जमीन से 18 किलोमेटर की गहराई में था जिसकी जानकारी नाशनल सेंटर फोर सोशलोजी की तरफ से जारी की गई है। ताके इस कमपन में किसी मीतरे के जानमाल के नुकसान की बात सामने नहीं आई है। नेपाल में एक बार फिर से शुरू हुआ भारती न्यूस चैनल का प्रसारन नेपाल में कुछ समय के लिए भारती चैनलों पर प्रतिबंध लगा दिया था। जुसके बाद अब दर्शकों के दबाव के कारण ओपरेटर ने उसे बंद को हटा दिया है। नेपाल सरकार के आदेश के खिलाब दर्शक खुल कर अपनी आवाज उठाते देखे गया है। दो दिन पहले ही नेपाल सरकार के सूचना तथा संचार मंतरी युवराज खातिवाड़ा ने देश के तमाम केबल ओपरेटर को भारती न्यूस चैनल के प्रसारन पर लगे प्रतिबंध को जारी रखने को कहा था। पही नेपाल की आमजंता ने केबल ओपरेटर के फैसले का विरोध किया। इसके बाद सरकार को अपना यह फैसला वापस लेना पड़ा। मिली जौनकारी के नुसार मजबूर होकर सभी केबल ओपरेटर ने आज सुबह से भारती न्यूस चैनल के प्रसारन को फिर से सुचारों रूप से शुरू कर दिया है। मिली के बड़े भाई और क्रिकेट असोसियेशन आफ बंगाल के जॉइंट सेक्रेटिस ने हशीश गांगुली का कोवर्ट नाइटीन टेस्ट पॉजिटिव आया है। की खेती के लिए बेहत लाब धायक बताया है। जिसके तहट भारतीय मौसम वभाग के तरफ से जारी किये गए बयान में हका गया है कि चार महीने के साउथ वेस्ट मॉनसून के पहले जोर में 17 राज्यों में नॉर्मल बारिश हुई है। भकरशी के अनुकूल है। पर बीते दिन दुनिया के कई दिगकजों का ट्विटर अकाउंट को हैक कर लिया गया है। इसके बाद कई घंटों तक ट्विटर में ब्लू टिक वाले सभी अकाउंट को बंद कर दिया गया था। अकाउंट हैक करने के बाद सभी अकाउंट से ट्वीट करके बिटकोईन के रूप में पैसे मांगे जा रहे थे हाला कि इस मुश्किल को फिलहाल निप्टा लिया गया है अमेरिका के पूर्व राष्टपती बराक अबामा, अमजोन के सीईओ जेफ बिजोस, डेमोक्रेटिक पार्टी के राष्टपती उमिद्वार, जो बाइडिन, माइक्रोसॉफ्ट के बिल गेज, सहित का इदिगकजो के ट्विटर अकाउंट को एक साथ हैक कर लिया गया था अगले 30 मिनट तक मुझे जो पेमिट भेजी जाएगी, मैं उनका दो गुना लोट आऊँगा, अब 1000 डॉलर का बिटकोईन भेजूए, मैं 2000 डॉलर वापस भेजूँगा, जिसके बाद हैकर्स ने लगभग 300 लोगों से 1,10,000 डॉलर के बिटकोईन्स निकाल दिये हैं 58 साल के सुनील श्रेटी अपनी उम्र को लेकर है परेशान, बॉलिवुड के मशूर अभिनेता सुनील श्रेटी पिछले कुछ समय से बॉलिवुड से दूर चल रहे हैं, लेकिन वे अभी फैंस के बीच लोगप्रिये बने वे हैं, उनके फिटनेस के प्रती पैशन और अब तक अपने प्रसंशकों के बीच में लोगप्रिये बना रखा है, सुनील श्रेटी अब 58 साल के हो चुके हैं, और उनकी बेटी आतिया श्रेटी बॉलिवुड में डेब्यू कर चुकी है, सुनील श्रेटी खुद भी कई प्रोजेक्ट्स को लेकर व्यास चल रहे हैं, सुनील श्रेटी ने कहा कि आप देख सकते हैं, कि मैं अब 58 साल का हो चुका हूँ, जवान भी नहीं हूँ और बूढ़ा मैं दिखता नहीं, इसलिए आसानी से कोई मुझे पिता का रोल नहीं देता और मैं अभी हीरो बन नहीं सकता, तो इस उम्र में आकर फिल्मों में सही किरदार का चोयन करना, वो भी अपने उम्र के हिसाब से मेरे लिए काफी मुश्किल होता है, असम की बाढ़ में साथ और लोगों की जान चली गई है, वह 26 जिले के लगभग 36 लाख लोग बाढ़ से प्रभावित हैं, असम राजय आपदा प्रबंधन प्राधिकर ने साफ तोर पर कहा है कि मोरी गाउं जिले में तीन लोगों की जान गई है, जबकि बारपेटा में दो, सोनित पुर में और गोला घाट जिले में एक एक विक्ति की जान गई है, राजय में बाढ़ से संबंधित वाक्या में अब तक 92 लोगों की जान जा चुकी है, आपकी जानका अगर दिब्रूगर समेत कई अन्य जुले बाढ़ से प्रभावित हैं। हर साल होने वाले भरती में स्कूल के चात्रों का हिस्सा करीब 25 फीजदी रहता है। इसके साथ ही इरडा ने बीमा कंपनियों को डॉक्टर और स्वास्त कर्मियों को कोवर्ड-19 कवच प्रीमियम पर 5 फीजदी छूट देने की अनुमती दी है। मिले जानकारी के अनुसार प्रीमियम भोगतान एक बार करना होगा और फिर पूरे देश में प्रीमियम राश्वी सामान होगी। पुछ रिपोर्ट में अस्पताल द्वारा मरीजों को बीमा पॉलसी के बावजूद कोवर्ड-19 के इलाज के लिए कैशलिस सुविधा नहीं देने की बात कही गई है। जिसके बाद 50,000 से लेकर 5 राख तक के बीमा कवर देने की बात भी कही गई है। बैंक और RBL बैंक में एक अगस्स से प्रभावी हो जाएगा। निकालने के बाद 20 रुपे प्रती बार निकासी और गयर वित्तिय लेन देन पर 8.5 रुपे शुलक लगेगा। भारत में 7 साल के सबसे उचिस्तर पर पहुँचा चांदी। COVID-19 के समाहौल में चांदी की चमक बढ़ गई है। घरेलू बाजार में चांदी का भाव 7 साल की नई उचाई को चूरा है और आगे भी इसके बढ़ने की ही उम्मीद है। इसी को ध्यान में रखते वे यह कदम उठाए गया है। की तरफ निवेश को कार रोजान बढ़ा रही है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। भारत में COVID-19 के रिकॉर्ट तोर मामलों को देखते वे सक्थ लॉकडाउन लगाया जाना चाहिए या नहीं। अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारी यूटिव चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। देने वाइ